Bihar corona virus news update. Bihar में तीन दिनों तक चलेगा मास्क चेकिंग अभियान, डीएम और एसपी को निर्देश। नमस्कार दोस्तों, GRS टेक्निकल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बिहार से जुड़े महत्वपूर्ण खबर बताने वाले हैं, तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो दोस्तों, नालंदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में मंगलवार को कोविड संक्रमित तीन मरीजों के उपचार के दौरान मौत हो गई है, जबकि एक मेडिकल छात्र को ठीक होने के बाद घर भेजा गया है। लाइव अपडेट के बारे में अगर हम बात करें तो बिहार में तीन दिनों तक चलेगा मास चेकिंग अभियान। बिहार में गुरुवार की सुबह से तीन दिनों तक मास चेकिंग अभियान चलाया जाएगा। क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में मुख्य सचिव ने सभी जिलों के डीएम और एसपी को इस बारे में निर्देश दिया है। डीएम और एसपी को विशेष टीम गठित कर चेकिंग अभियान चलाने का निर्देश दिया गया है। आपको मैं बता दूं कि पटना में मास्क नहीं पहनने वालों से जुर्माने के रूप में वसूले गए हैं दो लाख पच्चीस हज़ार छः सौ पचास रुपये। पटना जिले में मास्क चेकिंग के लिए दस धावा दल तथा चौंतीस अन्य टीम द्वारा अभियान चलाया जा रहा है। इस क्रम में बुधवार को 580 लोगों ने एक हज-, एक लाख छः हज़ार छः सौ पचास रुपये जुर्माना राशि वसूली गई है। कोरोना की तीसरी लहर में मास चेकिंग अभियान में अब तक दो लाख दो सौ दो हज़ार पाँच सौ छः रुपये जुर्माने के रूप में वसूले गए हैं। बिहार में 24 घंटे में मिली है 6,413 कोरोना संक्रमित। बिहार में बीते 24 घंटे में 6,413 कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। पटना में सबसे ज़्यादा 2014 कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए गए हैं। वहीं प्रदेश में एक्टिव केसेस की संख्या 3 लाख से पार पहुंच गई है। तो दोस्तों, आपको मैं बताऊं कि जमुई में बिना मास्क घूम रहे लोगों के खिलाफ हो रही है कार्रवाई, पुलिस ने लगवाई है उठक बैठक। जमुई जिले में कोरोना संक्रमितों की संख्या में लगातार दर्ज हो रहे हैं बढ़ोतरी के बीच स्वास्थ्य विभाग की ओर से अलर्ट के बाद प्रशासन लोगों ने कोरोना गाइडलाइन पालन करने के लिए सीख दी है। इसी कड़ी में बिना मास्क के घूम रहे लोगों के खिलाफ पुलिस ने कार्रवाई करते हुए दो किशोरों से उठक बैठक लगवाई, साथ ही आगे से मास्क नहीं पहनने पर कार्रवाई करने की भी बात की है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।